इस वीडियो के अंत तक आप जानेंगे इस पाठ से संबंधित संपूर्ण जानकारी। नमस्कार सभी को, hindi_kalakendra में आपका स्वागत है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो पहले इसको सब्सक्राइब करें व बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं हमारी हिंदी की पुस्तक का पाठ दस, जिसका शीर्षक है एक दिन की बादशाहत। बादशाहत बादशाह शब्द से बना है, जिसका अर्थ है राजा का पद, यानी जो अपना हुक्म चलाता है। तो जब हुक्म चलाने वाला ज्यादा ही मनमानी करने लग जाता है तब वो बादशाहत में बदल जाता है। जब आप खेलते हो तब कोई बड़ा बच्चा खेल के नियम बताता है, तब अगर कुछ बच्चों को उसके नियम पसंद नहीं आते तो आप लोग बोलते हो ना कि नहीं, आपकी नहीं चलेगी, आप यहाँ के बादशाह नहीं हो। लेकिन फिर भी वो बच्चा आपकी बात नहीं मानता और कहता है कि नहीं, यहाँ पर ऐसा ही होगा। तब आपको लगता है ना कि ये तो अपनी बादशाहत दिखा रहा है, यानी अपनी दादागिरी दिखा रहा है। देखो बच्चों, आपने कहानियों में सुना होगा किसी राज्य को चलाने के लिए राजा या बादशाह होते थे, जिनके हुक्म को सारी प्रजा व मंत्रियों को मानने होते थे। वैसे तो ये सारे हुक्म किसी भी राज्य को सुचारू रूप से चलाने के लिए होते थे, परंतु कई बार ये हुक्म या आदेश इतने ज्यादा हो जाते थे जिससे प्रजा और सभी मंत्री भी दुखी हो जाते। तब वो हुक्म व आज्ञा बादशाहत कहलाते हैं, यानी दादागिरी जैसे लगते हैं फिर वो। ऐसा ही आज की इस कहानी में हुआ। तो चलिए बच्चों, शुरू करते हैं आज की इस मजेदार कहानी को, जो उर्दू में जिलानी बानो ने लिखी थी। फिर उर्दू से इसका अनुवाद लक्ष्मी चंद्र गुप्त ने किया। कहानी में आप बहुत सारे उर्दू के शब्दों से भी परिचित होंगे। एक दिन की बादशाहत, बादशाह का अर्थ होता है राजा का पद, तो एक दिन के लिए राजा के पद की तरह, राजा की तरह हुक्म चलाना। आरिफ, सलीम, चलो फौरन सो जाओ। फौरन का अर्थ होता है तुरंत या जल्दी से। अम्मी की आवाज ऐन उस वक्त आती थी, ऐन उस वक्त यानी ठीक उसी समय आती थी जब वे दोस्तों के साथ बैठे कव्वाली गा रहे होते थे। कव्वाली भजन का सूफी प्रकार होता है, जो आपने अक्सर अपनी स्कूल में स्टेज पर दोस्तों के साथ मिलकर गाया होगा, जिसको आमने सामने बैठकर गाया जाता है, या फिर फिल्मों में जरूर देखा होगा। तो आरिफ और सलीम दो बच्चे हैं जो जब भी अपने दोस्तों के साथ बैठकर कव्वाली गा रहे होते, ठीक उसी वक्त उनकी मम्मी की आवाज़ आती। अम्मी का अर्थ मम्मी, तो उसी समय उनकी मम्मी की आवाज़ आती कि चलो जल्दी से सो जाओ।
या फिर सुबह बड़े मजे में आइसक्रीम खाने के सपने देख रहे होते कि आपा झिंझोड़ कर जगा देती। या फिर उनको कब आवाज़ लगाई जाती, जब वो सुबह मीठी नींद में खोए सपने में आइसक्रीम खा रहे होते, उस वक्त आपा, बड़ी बहन या दीदी जो उनको झिंझोड़ कर जगा देती। झिंझोड़ कर जगा देना, हड़बड़ाहट के साथ जल्दी से हिलाकर उठा देना। जल्दी उठो, स्कूल का वक्त हो गया, जल्दी से उठो, स्कूल का समय हो गया। तो रात को सोते समय अम्मी आवाज़ लगाती, सुबह उठते ही दीदी उनको जल्दी से उठा देती। दोनों की मुसीबत में जान थी, यानी दोनों बच्चे परेशान थे। हर वक्त पाबंदी, पाबंदी यानी रोक, हर वक्त तकरार, तकरार का अर्थ विवाद या झगड़ा। तो हर समय उनको लगता कि उनकी हर बात पर उनको टोका जा रहा है, रोका जा रहा है और हर वक्त उनसे झगड़ा किया जा रहा है। अपनी मर्जी से चूं भी नहीं कर सकते थे। अपनी मर्जी से चूं भी न कर पाना, जिसका अर्थ है अपने दिल से कुछ भी न कर पाना, यानी अपने मन से वो कुछ भी नहीं कर पा रहे थे। कभी आरिफ को गाने का मूड आता, कभी आरिफ को गाने का मन करता तो भाईजान डांटते, तो बड़े भाई को भाईजान बोला गया है, तो भाईजान डांटते, चुप होता है या नहीं, हर वक्त मेंढक की तरह डराए जाता है। तो जब भी आरिफ गाने के लिए सोचता या उसका मन करता, उसी वक्त उसको उसका बड़ा भाई चुप करा देता और कहता कि मेंढक की तरह क्यों टर्राए जा रहा है, यानी मेंढक की तरह क्यों बोले जा रहा है। बाहर जाओ तो अम्मी पूछती बाहर क्यों गए, अंदर रहते तो दादी चिल्लाती, हाय मेरा दिमाग फटा जा रहा है शोर के मारे। अरे रजिया जरा इन बच्चों को बाहर हाँक दे। बाहर हाँक देना यानी इनको बाहर भेज दो। हाँकना का अर्थ होता है जानवरों को चलने के लिए इशारा देना। तो उसी तरह वो बच्चों के लिए बोलती अपनी बहू को, यानी इन बच्चों की अम्मी का क्या नाम है, रजिया। तो वो अपनी बहू को आवाज़ लगाती कि रजिया इन बच्चों को बाहर भेज दे, जैसे बच्चे न हुए मुर्गी के चूजे हो गए। जैसे जानवरों को चलने के लिए इशारा करते हैं ना हाँकना, वैसे ही ये बच्चे सोच रहे हैं कि हम भी बच्चे ना होकर हमें क्या समझ लिया, जैसे मुर्गी के चूजे हो गए, यानी मुर्गी के बच्चे हो गए हों। तो इस तरह ये दोनों बच्चे अपने सभी बड़े घर वालों से परेशान थे, अपनी अम्मी से, दादी से, बड़ी बहन से और बड़े भाई से।
दोनों घंटों बैठकर इन पाबंदियों से बच निकलने की तरकीबें सोचा करते। जो इन रोक टोक से ये दोनों बच्चे परेशान थे, उन बातों से बचने के लिए ये दोनों घंटों बैठकर आपस में तरकीबें सोचा करते। तरकीबें यानी कोई उपाय या तरीका सोचते। उन दोनों से तो सारे घर को दुश्मनी हो गई थी, यानी उन दोनों बच्चों से तो सभी घर वाले परेशान हो गए थे। लिहाजा दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई। लिहाजा इसलिए दोनों ने मिलकर एक योजना बनाई और अब्बा की खिदमत में, अब्बा पिताजी और खिदमत में उनकी सेवा में एक दरख्वास्त पेश की। दरख्वास्त पेश करना यानी प्रार्थना पत्र या कोई अर्जी रखना, यानी अपनी बात बताने के लिए रिक्वेस्ट करी कि एक दिन उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। तो उन्होंने अपने पिताजी से एक प्रार्थना करी कि उन्हें क्या किया जाए, उन्हें बड़ों के सारे अधिकार दिए जाएं, यानी बड़ों के सारे हक उन बच्चों को दिए जाएं और सब बड़े छोटे बन जाएं। कोई जरूरत नहीं है उद्यम मचाने की, यानी हल्ला गुल्ला या शोरगुल। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार डांट पिलाई। जब बच्चों ने अपनी ये बात रखी पिताजी के सामने तो अम्मी ने भी सुन ली। तो उन्होंने सुनते ही कहा कि कोई जरूरत नहीं है ऐसा शोरगुल करने की, बदमाशी करने की, क्योंकि मम्मी तो अक्सर उनको डांट मारती थी। तो आज भी वैसे ही अपनी आदत के अनुसार उनको फिर से डांट पिलाई, यानी उनको फिर से डांटा। लेकिन अब्बा जाने किस मूड में थे, यानी अब्बा का पिताजी का पता नहीं आज किस मूड में थे कि न सिर्फ मान गए बल्कि ये इकरार भी कर बैठे कि इकरार करना, स्वीकार करना या वचन देना कि कल दोनों को हर किस्म के अधिकार मिल जाएंगे। हर किस्म यानी हर प्रकार के अधिकार दोनों बच्चों को मिल जाएंगे। तो आज पिताजी का मन किया, उन बच्चों की बात मान ली और दोनों की बात को स्वीकार ही नहीं किया, बल्कि उनको कहा कि कल से हर प्रकार के अधिकार तुम दोनों को मिल जाएंगे, यानी कल से बड़े लोग छोटे बन जाएंगे और ये दोनों छोटे बड़े लोगों की तरह व्यवहार करेंगे। अभी सुबह होने में कई घंटे थे कि आरिफ ने अम्मी को झिंझोड़ डाला, यानी मम्मी को जल्दी से हिलाकर उठा डाला। अम्मी जल्दी उठिए, नाश्ता तैयार कीजिए। ये अम्मी जल्दी से उठो और नाश्ता बनाओ, जबकि उठने का समय भी नहीं हुआ था। अम्मी ने चाहा एक झापड़ रसीद करके सो रहे। अम्मी ने सोचा कि इनको एक झापड़ रसीद करना यानी एक थप्पड़ मारकर सो जाऊं, मगर याद आया कि आज तो उनके सारे अधिकार छीने जा चुके हैं। तब मम्मी को याद आया कि आज तो वो नहीं बोल सकते, आज तो उनको छोटे बच्चों वाले अधिकार दिए गए हैं, इसलिए उनकी बात माननी है।
फिर दादी ने सुबह की नमाज पढ़ने के बाद दवाएं खाना और बादाम का हरीरा पीना शुरू किया। तो दादी ने भी सुबह नमाज पढ़ने के बाद अपनी दवाइयाँ खाई और बादाम का हरीरा, ये क्या होता है? ओटे दूध में मेवा, बादाम आदि मिलाकर बनाया गया स्वादिष्ट पेय। ओटे दूध यानी दूध को बहुत ज़्यादा गर्म करके उसमें बादाम और मेवा डालकर बनाया गया एक स्वादिष्ट पेय, उसको पीना शुरू किया। तो आरिफ ने उन्हें रोका। तौबा है दादी, तौबा यानी हद है दादी, कितना हरीरा पिएंगी आप, पेट फट जाएगा। और दादी ने हाथ उठाया मारने के लिए, लेकिन फिर वो ऐसा नहीं कर पाई क्योंकि उनको भी ये बात याद आ गई। नाश्ता मेज पर आया तो आरिफ ने खान सामा से कहा, खान सामा यानी रसोईया से कहा कि अंडे और मक्खन वगैरह हमारे सामने रखो, दलिया और दूध बिस्कुट इन सब को दे दो। इन सब में कौन आए? इनके पापा, मम्मी, दादी, बड़े बहन भाई, तो उनको दे दो। और इन दोनों बच्चों ने अपने लिए क्या मांगा? अंडे और मक्खन वगैरह। पापा ने कहर भरी नजरों से उन्हें घूरा। कहर भरी यानी आपत्ति भरी नजरों से उन्हें आंखें निकालकर क्रोधपूर्वक देखना घूरना कहलाता है। तो उनकी तरफ देखा, मगर बेबस थी। बेबस यानी लाचार या विवश, क्योंकि आज तो आपा के अधिकार भी छीन लिए गए थे, क्योंकि रोज की तरह आज वह तरमाल अपने लिए नहीं रख सकती थी। तरमाल यानी घी, दूध, मक्खन आदि आज आपा नहीं खा सकती थी, इसलिए आपा को गुस्सा आ रहा था। सब खाने बैठे तो सलीम ने अम्मी को टोका, अम्मी जरा अपने दांत देखिए, पान खाने से कितने गंदे हो रहे हैं। मैं तो दांत मांज चुकी हूँ। दांत मांजना यानी उनको घिसना या साफ करना। तो अम्मी ने टालना चाहा, अम्मी ने उस बात को इग्नोर करना चाहा। नहीं चलिए उठिए। अम्मी निवाला तोड़ चुकी थी। अम्मी खाने के लिए बैठी थी ना, तो अपना एक निवाला तोड़ चुकी थी। निवाला क्या होता है? उतना भोजन जितना एक बार में खाया जाए। तो अपने हाथ में वो टुकड़ा ले चुकी थी। मगर सलीम ने जबरदस्ती कंधा पकड़कर उन्हें उठा दिया कि जाओ और अपने दांत साफ करके आओ। अम्मी को गुसलखाने में जाते देखकर, गुसलखाना स्नान घर की तरफ जाते देखकर सब हंस पड़े, जैसे रोज सलीम को जबरदस्ती भगा के हंसते थे, क्योंकि ऐसा ही रोज सलीम के साथ होता था, इसलिए आज सलीम ने अम्मी के साथ कर दिया।
फिर वह अब्बा की तरफ मुड़ा। जरा अब्बा की गत देखिए, गत यानी अब्बा की हालत या दशा देखिए। बाल बढ़े हुए, सेव नहीं की, शेव यानी दाढ़ी नहीं बनाई, कल कपड़े पहने थे और आज इतने मैले कर डाले, यानी आज इनको इतना गंदा कर डाला। आखिर अब्बा के लिए कितने कपड़े बनाए जाएंगे? ये सुनकर अब्बा का हंसते हंसते बुरा हाल हो गया। हंसते हंसते बुरा हाल हो जाना यानी बहुत ज्यादा हंसी आई। अब्बा को हंसी क्यों आई? क्योंकि इसी अंदाज में अक्सर रोज अब्बा भी उन बच्चों को डांटते थे, इसलिए जब उनको उनके ही अंदाज में डांटा गया तब उनको हंसी आई। आज ये दोनों कैसी सही नकल उतार रहे थे सबकी, मगर फिर अपने कपड़े देखकर वह सचमुच शर्मिंदा हो गए, यानी सचमुच उनको खुद पर शर्म आई या लज्जित होना कि बच्चे तो ये बात सही कह रहे हैं। तो अब्बा शर्मिंदा क्यों हुए? क्योंकि जब उन्होंने अपने कपड़ों को देखा तो वो सच में ही गंदे थे। थोड़ी देर बाद जब अब्बा अपने दोस्तों के बीच बैठे अपनी नई गजल, गजल तो एक प्रकार का गीत होता है, लहक लहक कर सुना रहे थे। लहक लहक कर सुनाना यानी बल खाकर या खुश होकर अपने दोस्तों को सुना रहे थे। तो आरिफ फिर चिल्लाने लगा, बस कीजिए अब्बा, फौरन ऑफिस जाइए, दस बज गए हैं। तो जिस तरह बच्चों को बोला जाता उसी तरह बच्चों ने भी आज अपने अब्बा को उनके दोस्तों के बीच में से उठा दिया। चू चू चुप। अब्बा का मन किया कि बच्चों को चुप करवा दें। अब्बा डांटते डांटते रुक गए। अब्बा क्यों रुक गए? क्योंकि अब्बा को याद आया कि आज उनके अधिकार छीन लिए गए हैं तो उनको बच्चों की ही बात माननी है। बेबसी से गजल की अधूरी पंक्ति दांतों में दबाए पांव पटकते आरिफ के साथ हो लिए। तो अब्बा का बिल्कुल मन नहीं कर रहा था वहां से उठने के लिए, इसलिए उन्होंने बेबसी से, यानी उनका मन ना होते हुए लाचारी में गजल की पंक्तियों को वहीं अधूरा छोड़ते हुए अपने दांतों में ही दबाए, यानी बिना बोले ही वहां से पांव पटकते हुए यानी गुस्से में आरिफ के साथ चल पड़े। रजिया, जरा मुझे पांच रुपए तो देना। अब्बा दफ्तर जाने को तैयार होकर बोले। पांच रुपए का क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है। आरिफ ने तुनक कर, तुनक कर यानी थोड़ा गुस्से व नाराजगी में बोलना, अब्बा जान की नकल उतारी। जैसे अब्बा जान कहते हैं कि इकन्नी का क्या करोगे, जेब खर्च तो ले चुके हो। जब ये बच्चे भी पैसे मांगते तो इनको भी अब्बा कुछ इसी तरह से कहते, तो उसी अंदाज में आरिफ ने फिर तुनक कर अपने अब्बा को कहा कि पांच रुपए से क्या होगा, कार में पेट्रोल तो है ही, तो पांच रुपए क्यों चाहिए। तो इकन्नी का अर्थ होता है रुपए का सोलहवां भाग यानी एक रुपए में सोलह भाग होते हैं, उसमें से एक आना इक्कन्नी। थोड़ी देर बाद खानसामा आया, यानी थोड़ी देर के बाद रसोईया आया जो उनके लिए खाना बनाता है। बेगम साहब आज क्या पकेगा? आलू, गोश्त, कबाब, मिर्चों का सालन। मिर्चों का सालन यानी साग आदि की मसालेदार तरकारी। अम्मी ने अपनी आदत के अनुसार कहना शुरू किया, जैसा कि वो हर रोज बताती थी। नहीं, आज ये चीजें नहीं पकेंगी। सलीम ने किताब रखकर अम्मी की नकल उतारी। आज गुलाब जामुन, गाजर का हलवा और मीठे चावल पकाओ, क्योंकि आज आदेश देने का हक तो इन बच्चों के पास था। लेकिन मिठाइयों से रोटी कैसे खाई जाएंगी? अम्मी किसी तरह सब्र न कर सकी। तो बच्चों की ये बात सुनकर अम्मी से रुका नहीं गया, सब्र न करना नहीं, धैर्य नहीं रख पाई और बीच में ही बोल पड़ी कि मिठाइयों के साथ रोटी कैसे खाई जाएंगी, क्योंकि बच्चों ने तो सिर्फ मिठाई बनाने के आदेश दिया। जैसे हम रोज सिर्फ मिर्चों के सालन से खाते हैं, जैसे हम हर रोज मसालेदार सब्जी यानी मिर्चों के सालन से खाते हैं, दोनों ने एक साथ कहा। तो यहाँ पर पता चल रहा है ना कि बच्चे मिर्चों के सालन से यानी मसालेदार सब्जी से परेशान थे, उनको खाने में थोड़ा मीठा भी चाहिए था। दूसरी तरफ दादी किसी से तू तू मैं मैं किए जा रही थी। तू तू मैं मैं करना, किसी के साथ आपस में बहस करना या झगड़ा करना। ओफो, दादी तो शोर के मारे दिमाग पिघलाए दे रही हैं। शोर के मारे दिमाग पिघलाना यानी हमें बहुत अधिक परेशान कर रही हैं। आरिफ ने दादी की तरह दोनों हाथों में सिर थाम कर कहा, यानी अपने दोनों हाथों से सिर को थाम कर यानी पकड़ कर कहा। इतना सुनते ही दादी ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया कि आज ये लड़के मेरे पीछे पंजे झाड़ के पड़ गए हैं। पंजे झाड़ के पड़ना यानी बुरी तरह से मेरे पीछे ही पड़ गए हैं। मगर अब्बा के समझाने पर खून का घूंट पीकर रह गई। खून का घूंट पीकर रह जाना, गुस्सा मन में दबा लेना, क्योंकि दादी को इन बच्चों की बात सुनकर बहुत गुस्सा आ रहा था। लेकिन जब अब्बा ने उनको समझाया कि आज के लिए इन बच्चों को अधिकार दिया गया है, इसलिए दादी अपना गुस्सा मन में ही दबाकर रह गई। कॉलेज का वक्त हो गया, कॉलेज जाने का समय हो गया था, तो भाईजान अपनी सफेद कमीज को आरिफ सलीम से बचाते दालान में आए। दालान यानी अपने घर के बरामदे में आए। अम्मी, शाम को मैं देर से आऊंगा, दोस्तों के साथ फिल्म देखने जाना है। तो ये बड़े भैया ने अम्मी से कहा।
खबरदार, खबरदार यानी सावधान या चौकन्ना। आरिफ ने आंखें निकालकर उन्हें धमकाया, कोई जरूरत नहीं फिल्म देखने की, इम्तिहान करीब है। इम्तिहान यानी परीक्षा, करीब का अर्थ है नजदीक है, यानी परीक्षा आने वाली है। और हर वक्त सैर सपाटों में गुम रहते हैं आप। सैर सपाटों यानी घूमने फिरने में ही लगे रहते हैं। पहले तो भाईजान एक करारा हाथ मारने लपके। भाईजान का भी मन किया कि इन दोनों छोटे बच्चों को एक थप्पड़ लगा दूं। करारा हाथ यानी जोर का थप्पड़ मारना, तो मारने के लिए लपके यानी सहसा तेजी से आगे बढ़ना, बहुत तेज गति से उनकी तरफ आए। फिर कुछ सोचकर मुस्कुरा पड़े। फिर उनको भी वो बात याद आ गई तो थोड़ा मुस्कुरा पड़े। लेकिन हुजूरे आली, हुजूरे आली यानी जब किसी बादशाह को उसकी प्रजा संबोधन के लिए बोलती है ना, तो वैसे ही भैया ने भी उसी अंदाज में इन बच्चों को कहा कि हुजूरे आली, दोस्तों के साथ खाकसार, खाकसार यानी इस नाचीज गरीब इंसान ने फिल्म देखने की बात पक्की कर चुके हैं, इसलिए इजाजत देने की मेहरबानी की जाए। इजाजत यानी उनको जाने की अनुमति, और मेहरबानी यानी उन पे दया दिखाई जाए, उन पे कृपा की जाए। उन्होंने हाथ जोड़ के कहा। तो इन दोनों छोटे बच्चों से भाईजान ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर फिल्म देखने के लिए इजाजत मांगी। बना करे बस, मैंने एक बार कह दिया, यानी जो मैंने एक बार कह दिया सो कह दिया। उसने लापरवाही से कहा, लापरवाही यानी असावधानी से, बिना उनकी बात पर गौर किए हुए, और सोफे पर दराज होकर अखबार देखने लगा। दराज होकर यानी विराजमान होकर आराम से बैठकर जैसे कुछ हुआ ही ना हो, और आराम से अखबार पढ़ने लगे। उसी वक्त आपा भी अपने कमरे से निकली। उसी समय उनकी बड़ी बहन भी अपने कमरे से बाहर आई। एक निहायत, निहायत यानी बहुत अधिक भारी साड़ी में, भारी साड़ी जो बेल बूटों की कढ़ाई का काम करा हुआ, लचकती लटकती, जिसका अर्थ है इतराती हुई, बड़े ठाठ से कॉलेज जा रही थी। बड़े ठाठ से यानी अपने ही मजे में कॉलेज जा रही थी। आप, सलीम ने बड़े गौर से आपा का मुआयना किया। बड़े गौर से यानी बड़े ध्यान से अपनी बड़ी दीदी का मुआयना करना यानी निरीक्षण किया। इतनी भारी साड़ी क्यों पहनी? शाम तक गारत हो आएगी। गारत होना यानी शाम तक तो ये खराब हो जाएगी। इस साड़ी को बदल कर जाइए, आज वह सफेद वायल की साड़ी पहनना। वायल की साड़ी यानी एक तरह का हल्का कपड़ा से बनी हुई साड़ी पहनना।
तो इन बच्चों ने भी आपा जो पहन के जाना चाह रही थी, बेल बूटों की कढ़ाई का काम करे हुए भारी साड़ी, उसको ना पहनने की इजाजत देते हुए कहा कि एक हल्की सी वाइल की साड़ी पहनकर जाओ। अच्छा अच्छा, बहुत दे चुके हुक्म, यानी बहुत आदेश दे चुके अब तुम लोग। आपा चिढ़ गई, आपा उनकी बात से नाराज हो गई। हमारे कॉलेज में आज फंक्शन है, यानी हमारे कॉलेज में आज कोई कार्यक्रम है। उन्होंने साड़ी की सिकने दुरुस्त की, यानी अपनी साड़ी की जो सलवट थी उसको सही करते हुए कहा, हुआ करे, मैं क्या कह रहा हूँ सुना नहीं। उन्होंने कहा कि कार्यक्रम है तो है, मुझे उससे कुछ नहीं, मैं जो कह रहा हूँ वो सुना नहीं। अपनी इतनी अच्छी नकल देखकर आपा शर्मिंदा हो गई। आपा को आज एहसास हुआ कि वो भी कुछ इसी अंदाज में इन बच्चों से बात करती थी। बिल्कुल इसी तरह तो वह आरिफ और सलीम से उनकी मनपसंद कमीज उतरवाकर निहायत यानी एकदम से बेकार कपड़े पहनने का हुक्म लगाया करती थी। तो आज आपा को भी एहसास हुआ कि वो भी उनकी बात को ना समझते हुए उनकी पसंद का कमीज उतराकर उन उनसे एक बहुत ही हल्के कपड़ों को पहनने का हुक्म लगाया करती थी। दूसरी सुबह हुई, सलीम की आंख खुली तो आपा नाश्ते की मेज सजाए, मेज सजाना यानी टेबल पर सामान रखना, उन दोनों के उठने का इंतजार कर रही थी। तो आज आपा ने उन बच्चों को झिंझोड़ कर नहीं उठाया, सिर्फ उनके उठने का इंतजार कर रही थी। अम्मी खान सामा को हुक्म दे रही थी और अम्मी अपने रसोईया को आदेश दे रही थी कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज जरूर पकाया करो। तो बाकी दिन तो अम्मी सिर्फ मसालों वाली सब्जी ही बनवाया करती थी, लेकिन आज अपने रसोइये को आदेश दिया कि हर खाने के साथ एक मीठी चीज भी जरूर बनाना है, क्योंकि अम्मी को भी समझ आया कि बच्चों को खाने के साथ कुछ मीठा भी चाहिए। अंदर आरिफ के गाने के साथ भाईजान मेज का तबला बजा रहे थे, तो आज अंदर भाईजान भी आरिफ को डांट ना मारते हुए उनके साथ मेज पर तबला बजाकर उन्हीं के साथ गा रहे थे। और अब्बा सलीम से कह रहे थे, स्कूल जाते वक्त एक चवन्नी जेब में डाल लिया करो, क्या हर्ज है। एक चवन्नी यानी पच्चीस पैसे, चार आना अपनी जेब में डाल लिया करो, इसमें क्या हर्ज है, यानी इसमें क्या नुकसान है, कभी जरूरत पड़ जाए। तो इस तरह से दूसरे दिन सब लोगों के व्यवहार में अंतर देखा गया।
ये कहानी जिलानी बानो द्वारा उर्दू में लिखी गई थी, जिसको उर्दू से हिंदी में अनुवाद किया लक्ष्मी चंद्र गुप्त ने। तो इस तरह बच्चों, छोटे बच्चों ने जो एक दिन की बादशाहत करके बाकी परिवार के सभी सदस्यों को ये बात बता दी कि वो लोग उन पर ज़्यादा ही हुक्म दे रहे थे, और इन बच्चों ने अपने परिवार वालों को समझा दिया कि बच्चों पर अत्यधिक पाबंदियां लगाना भी सही नहीं है। उन्हें प्यार से उनके कर्तव्यों के प्रति सचेत कराना या जागरूक बनाना तो है, लेकिन ज़्यादा पाबंदियां नहीं लगाना है, क्योंकि कर्तव्यों के प्रति जागरूक बनाना तो बहुत ज़रूरी है। उसी से तो घर परिवार एक सही तरीके से चलता है। इस कहानी के अभ्यास प्रश्नों को इसके भाग दो में करेंगे।
अगर हमारे वीडियो बन ही रहे हैं आपके फेवरेट, तो फिर क्यों ना करें इनको लाइक, सब्सक्राइब और रिकमेंड। हमें और बेहतर बनाने के लिए आप कर सकते हैं कमेंट। धन्यवाद।